लेकि अमौस्या तिथी 31 अक्टूबर को तीन बज़कर कुम्यट पे आरम हो रही है जो दूसरे दिन सायंकाल की बिला तक रहेगी अमौस्या तिखी निसारात्री में ही दीपदान का महत्सो मनाय जाता है जो हमें 31 अक्टूबर को मिल लहा है इसलिए दीपवली महा पर 31 अक्टूबर को मनाय जाएगा और इसके पूजा का जो मौर्थ है अमौस्या तिखी के आरम होने के ठीक 7 मिनट के बाद सही 3 बज़कर 40 मिनट सही पूजा का आरम सुब मौर्थ है जो लोग अपने प्रतिष्थान की पूजा करना चाहते हैं उन्हें चाहिए कि 3 बचकर 40 मिनट पर अपने प्रतिष्थान की जिसे नवीन प्रतिष्थान है या दुकान है उसकी पूजा कर सकते हैं और लक्ष्मी जी की पूजा का विशेश महात्रो सायंग पात बचकर पंदरा मिनट से ले करके आठ बचकर पचपन मिनट तक विशेश मूर्थ है। इसमें आप भगवती लक्ष्मी की उपासना करें। तांतरिक पूजा निशारात्री में अर्थात साड़े ग्यारा बजे के बाद प्राता तीन बजे के बीच में होती है। और जो भगवती लक्ष्मी की विशेश क्रपा चाहते हैं। उन्हीं चाहिए कि गड़ेश लक्ष्मी के सम्मुख कमल गट्टे के साथ दाने घी में लेपन लगाकर भगवती महालक्ष्मी के सामने रखकर उस पर हल्दी का ठीका लगाएं। श्री सोक्त अत्वा लक्ष्मी अस्तक का पाठ करें अत्वा भगवती के किसी महामंत्र का जग करें। और पूजा विधी गड़ेश जी का पूजा होगा गड़ेश जी का अथर्वसीश से पाठ करते हुए और लक्ष्मी जी की ही पूजा का विशेश महात्व है। चुकि दीपोत्सो पर्व किन मानता है कि समुद्र मन्थन के समय मौस्यातिती में ही भगवती लक्ष्मी का प्राकट उत्सव हुआ था और मानता ये है कि इस दिन भगवती लक्ष्मी पिछवी पर विश्रण करती है जहां पर विधी विधान से उनकी पूजा होती है भगव विष्णों को समर्पिद यह दिन जिस दिन दीपावली मनाई जाएगी तांत्री पूजा तमाम सिद्धियों के लिए चुकि अमौस्या एक बिसे सरात्री है वैसे तो यह तो बारों महिने में हर अमौस्या पढ़ती है लेकिन यह अमौस्या इसलिए सरवसेष्ट मानी में मंत्रों की सिद्धी सुगम और सरण हो जाती है जो मंत्र हम पूरे वर्ष जबते हैं सिद्ध नहीं हो पाते वो इस एक रात्र में जपने पर सिद्ध हो जाते हैं आपके चैनल के माध्यम से हम अपने तमाम सादकों से बताना चाहते हैं कि लक्षमी की उपाशना के लि किबार के दीपावली में आपको मिल रहा है